Season 5 Episode 4 Start होता है और हमें स्वाल देखता है कि वो एक एंटिंग के शॉप में आयो होता है उसे एक बहुत ही स्पेसिफिक चीज साही होती है को चीज़े उसे थ्रोग करने के लिए उस शॉप में बहुत सारी जीज़े देखता है पर किसी को वो थ्रोग कर सके ऐसी उसे कुछ भी नहीं मिलती फिर एक कोने में बॉलिंग के बॉल उसे मिलते है नेक सिन में हमें दिखता है कि सॉल और कीम दोनों काम के लिए जा रहे होती है जो बेर बॉटल्स उने नीचे फेकि होती है किम अब उसे साफ करने वाली होती है सॉल बोलता है कि तुम्हें साफ करने को कोई भी जरूरत नहीं है तुम बिल्डिंग को इसके ही पैसी देते हो मेंटरनिंस तुमें इसका ही देती हो वो Saul को आगे चाने के लिए बोलती है और वो साफ करने लग जाती है इकसिन में हमें दिखता है कि Saul की दो उसके क्लाइंट से मीटिंग हो रही होती है यह वही उसके क्लाइंट होते है जो उससे फोन बाय करते थे इस एपिसोड में हमने देखा था कि पूरी सिटी में गंदगी करते हुए कुछ भी करते हुए हमें वो दिखे थे अब उन्हें पकड़ा गया है और Saul उन्हें डिल दे रहा होता है Saul उनको बोलता है कि तुमारे लिए वन अयर मिल रहा है अगर तुमी डिल एक्सेप्ट कर लेते हो तो पाच्छे मेने में तुम बाहर निकल सकते हो वो उन्हें रहाइब में जाने के लिए भी बोलता है पर वो बोलते है कि हम रहाइब में नहीं जा सकते हम डिल लेने के लिए रेडी है पर रहाइब में हमें नहीं जाना पूर्ण से पूर्ण से पूछता है कि तुम जैसा पे करते हो वैसे तुमें मिलता है, अगर तुम स्टेट असाइंड लॉयर के साथ जाओगे तुमें 20 मंस के लिए जहल हो सकती है, वह फिर ये सुनकर डर जाते हैं और बोलते हैं कि हम एडील करने के लिए रेडि है, हावड पता होता है कि अब वो जैल में जाने ही वाले हैं, जब उनके लिए कोई भी उन्हें बचाने के लिए नहीं आता, तब वो नाम लेते हैं सॉल गुट्मन, ये बहुत ही अच्छे से वो हावड को ये आईडिया सेल करता है, हावड भी इसी इंप्रेस होता है, हावड फिर से बोलता है कि तुम आज कल बहुत ही अच्छा कर रहे हो, और मैं बहुत सारा तुमारे बारे में सोच रहा हूँ, जब स्कॉलर्शिप कमिटी में तुमने उस लड़की को चांस देना चाहा, तब से मैं तुमसे इंप्रेस्ट हो जुका हूँ, तुम हमेशा हसल वगरा करत हो, फिर हावर्ड उसे ओफर दिता है, हावर्ड उसे बोलता है कि तुम्हें HHM जॉइन करना चाहिए, मैं तुम्हें पार्टनर भी बना सकता हूँ, सौल बोलता है कि मैं इस पर 100% सोचूंगा, नेक सिन में हमें दिखता है कि मैं से वरेटे कि यहाँ की मीटिंग चल रही होती है, किम केविन को बोलती है कि जो ओल्ड मैन है, वो अपना हाउस सेल नहीं करने वाला, फिर उसके पास एक आइड़ा होता है, उस ओल्ड मैन को, किम को ज़्यादा तकलिफ नहीं देने होती, तो इसलिए उन्हें फ्लोर प्लाइन स्विगरा निकाले होती है, उसने उन आज उसका डे होता है, कैली को बेविसीट करने का, पर उसके डॉटर इनलो बहार आती है, और माइक से पुछती है, कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, माइक उसे बोलता है, कि मैं आज बेविसीट करने वाला हूँ, पर उसे बोलती है, कि आज अच्छा टाइम नहीं है, वो पिर वो नहीं मानती, वो बोलती है, कि तुम अपने लिए कुछ टाइम लो, और नेक्स्ट वीक में मैं तुम यह दिनर के लिए बुलाओंगी, नेक्स्ट जो सीन है, वो कोड्रूम का है, कोड्रूम में अपने क्लाइन को सॉल रिप्रेजेंट कर रहा होता है, पर जिसने उसके क्लाइन के अगेंस केस डाला होता है, उसे वो कोड्रूम में बुलाता है, उसे बोचता है, कि मेरा क्लाइन यही है, जिसके अगेंस तुम ने चार्जेस प्रेस किये है, फिर वो आदमी बोलता है कि हाँ, यह वही है, और सॉल ने ट्रिक क्यों होती है, उसके क्लाइन उसके interest के लिए वो स्वाल वकर believe करती है तो इसलिए वो से deal दे रही है Next in में हमें Lost Palace सर्मानस दिखाए गया है वागस और उसका जो manager होता है वो दोनों होते है उसका manager सब लोगों को घर जाने के लिए बोलता है और वो वही काम कर रहा होता है फिर गस वहाँ आता है और गस उससे बोलता है कि यह जो pot से यह अच्छे से clean नहीं हुए है तो फिर वो manager बोलता है कि मैं इसे फिर से clean कर दूँगा यह सब जब हो रहा होता है तब ही DA अब गस के जो drop होते है जहाँ वो सब पैसे बगरा रखता है जहाँ उसके आदमी जाकर सब पैसे रखकर आते है वहाँ पुलिस की rate पढ़ने वाली होती है Hank और Shader दोनों वहाँ होते है यह दोनों इन सब लोगों को पकड़ने वाले होते है जब वो manager बोलता है कि आप मैंने इस सब कर लिया है Gus फिर से उसे बोलता है कि यह अच्छा नहीं हुआ है Gus को एक अलवाय चाहिए होता है उसके साथ कोई चाहिए होता है उस रात जब पुलिस सब इन लोगों को पकड़ रही है इसलिए वो अपने manager को बहुत यह तकलिफ देता है उसका जो main अदमी होता है जो सारे पैसे रख रहा होता है उस drop से वो पैसे निकालता है Hank और Shader उस पर नज़र रख रहे होते हैं तो फिर उसके पीछे वो भागते हैं वो फिर एक sewer line में गुश जाता है Hank और Shader भी उसके पीछे लगते हैं पर वो वाहर से भाग जाता है पर Hank और Shader को गस के पैस मिल जाते हैं यह 700 के डॉलर्स होते हैं तो यह बहुत ही बड़ी बस्ट होती है फिर Saul उस old man को मिलने जाता है वो old man बोलता है कि मुझे किसी भी lawyers नहीं मिलना है Saul उसे बोलता है कि मैं तुम्हें represent करने वाला हूँ Saul उसे बोलता है कि हम मैं सावर्टे को बता देंगे कि वो तुम्हें इस घर से नहीं निकाल सकते Saul को हवार्ट पर गुशा होता है वो ऐसा जतर रहा होता है कि Saul को अगर वो job दे देगा अपने आप पर ही गुस्सा है तो प्रिवेस एपिसोड में जिस लड़के को उसने मारा होता है उसी ग्यांग के पास हो जाता है उनके सामने से वो गुजरता है तो फिर वो ग्यांग उसके पीछे लग जाती है वो उसे बहुत मारते है माईक को जब हो जाते तो उसे पता नहीं होता कि वो कहा है वो फिर बाहर निकलता है तो एक टाउन होता है गस ने उसे हेल्प की होती है और उसे इस टाउन में वो रख देता है यही पिस्वर खदम हो जाता है